स्री राम जहां जन मिलिये मैं उस देश का वासी हूं स्री राम जहां जन मिलिये मैं उस देश का वासी हूं नाम मेरा विनाश और मैं अध्या का निवासी हूं राम को जो मिला वनवास गलत था लेकिन कोई राजा कभी बहुत मजबूर भी हो सकता है राम को जो मिला वनवास गलत था लेकिन कोई राजा कभी बहुत मजबूर भी हो सकता है जित पर अड़ जाए अगर रूठी हुई सौतेली मा तो बाप बेटे से बहुत दूर भी हो सकता है एक और सुनिएगा कि अब मैं अपनी पोईटी पर लिख लिया चलो आज खुद के ऊपर एक कहानी लिखता हूं कैसे निकला आखों से पानी वह निशानी लिखता हूं इसक विसक प्यारवार पर बहुत लिख लिया आज रूह की आवाज को मुझबानी लिखता हूं आज रूह की आवाज को मुझबानी लिखता हूं लिखता है और जब तुमने अपना एक नया हमराही ढूंड ही लिया हातों में उसका हात लिया माथे को उसके चूम लिया अब क्या करता मैं तुम्हें रोक कर जब तुमने उसके साथ पुरा सहर बरसात में घूम लिया चलमाना उसके साथ घूमने में तेरी कोई मजबूरी रही होगी अब क्या करता मैं अब क्या करता मैं मैं बेबस लाचार देखता रहा कोणे कमरे में बैठकर सोचता रहा मैं बेबस लचार देखता रहा कोने कमरे में बैठकर सोचता रहा सायद सायद तुझे मुझसे बिछड़ कर समझ आया तो होगा सायद तुझे मुझसे बिछड़ कर समझ आया तो होगा दूर होकर मुझसे पस्ताया तो होगा और जहां हम साथ जाया करते थे वहां उसके साथ जाकर घबराया तो होगा और नहीं मैं बेवफा हरगीज नहीं यह कहते हुए अपने नए साथी से हिचकिचाया तो होगा चल सही किया तुने मुझे इस प्यार के बदले रंगीन साम दे कर आखों में कुछ आसू हातों में सराप का जाम दे कर सची महबबद क्या होती है बता दिया तुने सखा दिया तुने एक लास्ट है कि बाइस को भगवान राम की प्राण पर तिष्टा है बाइलक मेरा भी बड़्डे बाइस कोई है तो सुनिएगा कि हम गवा है इन घडियों के हदकडियों से मजबूर नहीं हम गवा हैं इन घडियों के हतकडियों से मजबूर नहीं फुस्पक विमान आकास में है अब राम हमारे दूर नहीं तो इसलिए सजालो आरतियां घंटियां संख तैयार करो अब राम बनेंगे राजा अपने राजा का सतकार करो अब राम बनेंगे राजा अपने राजा का सत कर दो दन्यवाद जैसी जाम